सो इस थ्री extension को यूज करके आप अपने वीडियो को एकदम दमदार और मस्त बना सकते हैं।
थ्री ऐसे free extension Premiere Pro के लिए अगर आप video editing करते हो तो वो आपका टाइम सेव करेगा। जैसे कि आपको टेक्स्ट एनिमेशन चाहिए, उसमें टेक्स्ट एनिमेशन रहेगा जो कि हम लोग को थर्टी मिनट्स लग जाता है अगर क्रिएट करने के लिए इनसाइड Premiere Pro। अगर आप, आप दाविंची यूज कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। सो इस, इस वीडियो में पूरा एंड तक देखिए, आपको पता चलेगा कि कैसे extension को इंस्टॉल करना है, कैसे उसको यूज करना है अंदर Premiere Pro।
तीनों ही extension सेम रूल फॉलो करते हैं और वैसे ही हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे। फर्स्ट वन है मिस्टर हर्स्ट, जो कि फ्री है और मैं इसको यूज करता रहता हूँ। यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ सर्च करके मिस्टर हर्स्ट। इसके लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा। यहाँ पे लॉगिन करके ये देख सकते हो, इसका यूज़र फेस ऐसा रहता है और इसको अपडेट भी कर सकते हो आपके हिसाब से। मैं यहाँ पे 2023 का वर्जन यूज़ कर रहा हूँ Premiere Pro में। 2020 भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको यही वर्जन यूज़ करना है, आपको जैसा भी कंफर्टेबल हो वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो इस तरह से हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ड्रैग एंड डाउन करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, जो कि इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट में यहाँ पे इजी से हो जाता है। आपको लॉगिन करना पड़ेगा उस आईडी में। सो ये हो गया पहला वाला, ठीक है, मिस्टर हर्स्ट extension. यहाँ पे मैं सी सी 2020 का ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें भी देख सकते हैं, मैं दिखा देता हूँ कि काम नहीं कर रहा है या नहीं कर रहा है बोल के। फिर से जाता हूँ मैं यहाँ पे, अभी ट्रांजिशन लेता हूँ एक, ठीक है। अभी ट्रांजिशन डाल के देखते हैं। एक मैं यहाँ पे स्लाइड्स और जूम इन डालता हूँ। यहाँ पे डालता हूँ कट्स जहाँ पे डाला है वहाँ पे। अगर आपको रूल्स पता है तो video editing का, तो आपको पता होगा कट्स हम लोग जहाँ पे डालते हैं वहाँ पे ट्रांजिशन डालना चाहिए। जैसे कि एक रूल्स रहता है कि वहाँ पे डालेंगे तो हम लोग को थोड़ा सा स्मूथनेस मिलेगा और ट्रांजिशन का मीनिंग निकलेगा वहाँ पे। अगर आप मेरे वीडियोस को प्रीव्यू, पुराने वीडियोस को देखते आ रहे हैं तो मैंने 2-3 महीने में जो भी टाइटल्स, सबटाइटल्स और जो भी एनिमेशन यूज़ किया है उसमें आपने ऐसे ही टाइटल्स देखा होगा, जो कि मैंने मिस्टर हर्स्ट से यूज़ किया था। और दूसरा एक और free extension है जिसको हम लोग बोलते हैं ए ई जूस बोल के, इसमें भी फ्री है, इसमें भी आपको लॉगिन करना पड़ेगा आईडी, और इसमें free plugins में जाइए और ये भी extension का जैसा ही काम करता है। इसको क्या करना पड़ता है इंस्टॉल करने के लिए, यहाँ पे विंडोज़ में जाके आप extension से ले सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसको बंद कर देता हूँ और यहाँ से आपको क्या करना है, विंडो डाउनलोड करके डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट करके यूज कर लेना है। आपको तो इतना तो पता ही होगा, ठीक है। उसके बाद तीसरे में जाते हैं, इसको बोलते हैं मोशन एरा बोलते हैं यार एरा बोलते हैं, ठीक है। तो प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है, उसके लिए माफ़ कर दीजिए। और मोशन एरा में बोलते हैं, इसमें बहुत सारे extension यूज कर सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पे सर, आफ्टर इफेक्ट्स मिस्टर हॉस्ट में भी और इसमें भी यूज कर सकते थे आफ्टर इफेक्ट्स Premiere Pro.
बट इसमें फ़ोटोशॉप का भी है, फ़ोटोशॉप का extension, जैसे कि आ, हम लोग को वो मिल गया, आ, कोई एक्शन मिल सकता है, कोई प्रीसेट मिल सकता है, ठीक है। एडोबी ऑडिशन का भी है, कमिंग सुन बोल रहा है, प्रीमियर रश का भी है। एडोबी, खासकर ये एडोबी का ही extension है, ऑल इन वन बोल के। इसमें न्यू वर्जन भी आ रहा है, मैंने यूज किया है दो तीन बार तो मेरे को अच्छा लगा, इसके लिए आपको बता रहा हूँ। तो इसको भी सेम तरीके से हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, extension में पहले डाउनलोड करके लॉगिन करके extension ले सकते हैं। और इसका मैं सजेस्ट करूँगा आपको टूल्स मत यूज करिएगा, सीधा प्लगइन्स में जाके इसका प्लगइन्स यूज करिएगा, Premiere Pro download करके, ठीक है। ऐसा ही डाउनलोड करना है और सेम तरीके से यूज करना है। देखिए इसमें प्रीसेट रहता है, ऐसा डाउनलोड करना है, ठीक है। मैं डाउनलोड नहीं करूँगा इसको, ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किया है। तो इसमें क्या रहता है, ये जी देखिए सभी इफेक्ट्स रहता है। इसको क्या करना है, ड्रैग एंड डाउन करके अपने टाइमलाइंस पे डालना है, ठीक है। अगर कट्स, जहाँ पे कट्स है वहाँ पे आप ट्रांजिशन यूज करिए तो आपका वीडियो इफेक्ट्स बेटर रहेगा और मीनिंगफुल होता है। सो आई होप आज के इस वीडियो में आप लोगों ने तीन extension का बारे में सीख लिया, जो कि आपको कोई नहीं बताता है क्योंकि मोस्टली यूज करते हैं। तो और आपने इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखा होगा। सो इस थ्री extension को यूज करके आप अपने वीडियो को एकदम दमदार और मस्त बना सकते हैं। और एक और चीज़ यहाँ पे फ्री है, सब्सक्राइब का बटन और लाइक का।